असलाम लेकुम आज बना लेते हैं ये मल्टी कलोर वाला फालूदा जो की बहुत ही इजी है बनाना और इसका टेस्ट भी कम नहीं है दूसरे सारे फालूदा से चलिए बनाना शुरू करते हैं पहले हमें ai दूद कर देना है कंटेनर में और मैंने याप लिटर दूद यूस करी हूँ गैस की फलेम को हाइ करके बहुत अच्छे से इसे पका लेना है जब टेक्श्चर काफी अच्छा ठीक हो जाए मत इतना देर हमें इससे पकाना है गैस की फलेम को हाइ तू मिडियम कर के बीच में जरूर चलाते रहे हैं शकर भी एड़ कर देना है शकर की वीडियो अक्चली डिलीट हो गई एड़ कर दीजिए अपने टेस्स के अकॉर्डिंग और इसे नॉर्मल टेंप्रेशर के होने के बाद हमें इसे फ्रीज में रख देना है ताकि अच्छे से चिल्ड हो जाए और यहां पर हम यूज करेंगे वही फालुदा एड़ कर दीजिए डायरिकली इसमें मैंने बस दो यूज करी हूँ अभी मतलब देर लिटर में दो ही यूज होगा और मिक्स कर लेना है आप यहां पर जो आइसक्रीम आती है कुलफी वगारा वाली वो भी आप यूज कर लीजिए उसे भी साथ ही हमें रुवबजा आड़ कर देना है रुवबजा हाफ कप के करीब यूज करना है क्योंकि हमने शक्कर भी यूज करे हैं बस इसी वज़े से बहुत जादा नहीं और फ्लेवर काफी अच्छा अन्हाइंस कर देता है थोड़ा सा और आड करने से बस कर लेंगे इसे सर्व चिल्ड सा हमारा रुवबजा बनकर तैयार काफी एजी है और हाँ जरूर सब्सक्राइब कर लीजे बहुत सारी इंट्रेस्टिंग और एजी रेसिपीस के लिए अल्लाहाफेज